हेलो प्रेंट्स वेल्कम है आप सब का हमारे चेनल उचली कुकिंग में फ्रेंड्स आपने काजु कत्री तो बहुत बार खाई होगी तो क्या आपने कभी काजु के पेड़े खाया है तो आज मैं बना रहें यूँ बहुत ही टेस्ट है अमेजिक काजु के पेड़े तो देख सकते हैं छिल्का कितनी अच्छे से क्लेइन हो चुका है और काजु की अंदर से बिल्कुल ही फ्रेस है तो यहाँ पर देखिए सारे काजु को हम पहले शाफ कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छे रहें सीबिये रहें जरूर से ट्राय करिएगा फास्ट अपरे में भी अब खा सकते हैं तो यहाँ पर सारे काजु को हमने साफ कर लिया है छिल्किया और लड़े निकाल चुके हैं हमने और काजु की इतने अच्छे से दिख रहे हैं बिल्कुल फ्रेस से कहिसे इसमें कोई भी खराबी नहीं है तब इसको हम पीच के बारीक सा पाउडर बना के ट्यार करेंगे मिकिसी में तो फटाए-फट से पहले इसे पीच लिते हैं तो यहाँ पर दिख है इसे पी दिया है इस तरीके से एक दंबार एकसा पिच लिया है मैजी मेरť आ पडालेंगे तो इसी तरीके से जिएरो पे भी आं प пять in गए तो इसी तरीके से पिसके तयार न तो साथ ही साथ में हमने यहां पिलाजी लिया है, फोटा हुआ, मिल्क पाउडर एक कटोरी लिया है और यहां पर मैंने एक कटोरी के करीब चीने लिया हुआ है, तो इद्ने सब चीजों से मैं मिठाई को बना के त्यार करने वाली हूं, टेस्टी आपने से मिठाई बनेगी और टेस्ट में बहुत अच्छा लगेगा, थोड़ा सा लूस रहता है, लेकिन बात में यह टाइट हो ली जाता है, तो आईए चलते हैं फ्रेट्स, गैस के पास, गैस पे हमने रखा एकडाई, जैसे एकडाई गरम हो जाएगा, इसमें हम डालेंगे दो से तीचा मज के कर घी, अगर घी नहीं पसंद है तो आप इस किप भी कर सकते हैं, घी से थोड़ा मिठाई के तर चिकनापन आ जाता है, इसलिए मैं डाल नहीं हूँ, अब घी गरम हो गया, आप इसमें हम पीसे काजु को डाल देंगे, और इसे हलका सा एक मिनट ही रोष्ट करना है, ज्याद अब जैसे ये मिक्स हो जाएगा, वैसे इसे हिसाब से हम इसमें चीनी को डाल देंगे, चीनी को भी अच्छे से दोनों को मिक्स करेंगे पहले, चीनी इतने जल्दी नहीं गलेगी, अगर थोड़ा इसे लो फ्लेम पे आप टाइम देगे तो चीनी कर जाएगी, लेकिए को मिक्स हो चिपका है इसके अंदर और इसे जो भी मतक चम्चे में चिपका है इसे हम निकाल लेते हैं, बहुत अच्छे से हमने इसके अंदर चीनी को मिक्स कर दिया है, काजु के अंदर, अगर अब सहती चीनी बाट में भी डाल सकते हैं, लेकिन खीनी को भी धोरा सवच करना होता है, अब इसमें हम नालेंगे आदा गिलास पानी और इसी मिक्स करेंगे, इसमें गुथे बिल्कुल में नहीं रहने चाहिए, अब आदा गिलास के करीब पानी और हम डालेंगे इसमें, अब चीनी बहुत तेजी से मैल्ड होगा, काजु के अंदर, तो पानी की जगाब आप दूद भी ले सकते हैं, तो मैं मिल्क पाउडर ले ली हूँ, इस वज़े दूद भी कर सकते हैं, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, फास्ट मुमेशिवेत में चलाते हुगा, इसे मिक्स करना ही, तो देखे बहुत अच्छे से proposing मिक्स हो गया, बिल्कुल में लँंस नहीं है, कुल्टिया नहीं है, तो इसे हम लो फ्लेम पे चलाएंगे, बिया है अब साती साथ में मिल्क पौडर डालेंगे मिल्क पौडर हम इस तरह से इसलिए डालने कि तमावे का टेक्चर आएगा थोड़ा दाना दाना टाइप इसमें दीखना चाहिए मिल्क पौडर डालने के बाद बहुत जबर्चस्त वाला मिक्सिंग करना पड़ता है थोड़ा सा मतलब हाथ को टाइट रखके आप इसे मिक्स करें ताकि यह बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए काजिबी अंदर इस मिठाई को बनाने में बहुत ही जादे टाइंग के जरूरत नहीं है बहुत जाले चीज़ों की जरूरत नहीं है तो यह जली यह बन जाता है और जो भी खाता है मिल्मों में घुलने के जाद वो आपके बहुत तारीफ करेगा और तेज से इसका तो आप पूचिए नहीं है पेले इसके बहुत सी सांदार बनते हैं काजू के तो इस त कि लो फेव प्रमिसी इस तरीके से मिक्स कर रहे हैं मिल्क पाउडर का दाना दाना आपको दिख रहा होगा इसे कंटीनिव चलाएंगे तब तक हमें चलाना है जब तक कि ये पूरी तरह से कडाई को छोड़ना दे तो यहां ठीक ही थोड़ा थोड़ा ये कडाई छोड़ने लगा इस बात का खाशकर ध्याना आप दखें चब तक कि ये कडाई नहीं छोड़े तब तक किसी नहीं बंद गरना है और चलाते रहना है एस तरह के से कि ताकि इनेचे से पकड़ी भीना तो यहां पर मैं इस तरह के से चलाते हुए इसे त्यार कर ली हूँ और ठंडा करके हलका तरवने से ठंडा करके प्रेट में निकाल लिया तो इसका टैक्चर आप दीख सकते हैं बहुत ही अच्छा बना हुआ है अब हाँ तुम्हें पानी या घी कुछ भी थोड़ा सा आप लगा लीजिए और लगा कि अपने एक ओरिंग छोटा बड़ा पिलना आप त्यार कर सकते हैं काजू का यहां पर देखे मैं इस तरीके से प्रेड़े को त्यार कर रही है थोड़ा सा यह नरम है तो बाद में टाइट हो जाएगा तो इस तरीके से हमें प्रेड़े को बना के त्यार करना है अब इसे हम प्लेट में रखते जाएंगे फटा फट से सारे प्रेड़े को हम बना लेते हैं दूसरा भी मैं बना के दिखा देती हूं उसी तरीके से आपको बहुत ही अच्छी बहुत ही प्यारी सी रेसिपी है मिस्चुईत की बिल्कुल केमिकल्स से दो दो तक इसका कोई भी वास्ता नहीं है तो यहां पर देखी इस तरीके से प्यारी हमने बनाए हैं सिंपल प्यारी और इसके हम कटे हुए पिस्टे लगाएंगे बहुत ज़्यादे मात्रा में पिस्टा लगा देना है इस देकी यह सुखेगा तो बिस्टा इसके अंदर सैट हो जाएगा सभी भी मैं लगा रहे हूं तो आप सब कमेंट नहीं करते हैं कि मेरी रेसिपी आप सभी को कैसी लगती है तो कमेंट करके जरूर ही बताईएगा कि मेरी छोती बड़ी रैसी भी आपको कैसी लगती है अच्छी लगती है कि नहीं लगती है तो में उसे पता जलेगा अगर अच्छा नहीं लगता तो भी बताईएगा और लगता है तो भी बताईएगा तो सारे प्यणे के उपर हमने पिस्थे लगा दिये हैं यहाँ पे आप देखें अब दूसरा प्लेट जो मैंने बना के रखा है इस पर भी हम लगाएंगे फटा-फट से मैंने तीन प्लेट में भी बना के रखा है इस प्यणे को अब इसे आप पग्य के पास रखें, अगर फ्रीज है तो फ्रीज में रखें, फ्रीजर में नहीं रखें, फ्रीज में नॉर्मल टम्प्रेचर पर इसे रख दें, और रात बर छोड़ दें, सुबब यह बहुत अच्छे से टाइट हो जाएगा, तो आई हो वीडियो आपको पिरने बनके हो गया त्यार, तो कैसा लगा आपको यह तरीका चरूर बितारिएगा, तो मिलते हैं आप सभी से इसी तरीके से एक न्यू वीडियो, एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप लोग स्वस्त रहें, मस्त रहें, अपना ख्याल रखें, और मेरे वाज करें, तब तक के लिए, बाब बाई एंड टेक के आशे.